लालच किस हद तक आदमी पर हावी होता है? आईए देखते हैं देख रादा, तुझे घर का सारा काम आता है, यह अच्छी बात है लेकिन हमें यह नहीं पता था कि तो पड़ी लिखी कम है और तेरी छोटी बहन की तो सरकारी नौकरी भी लग गई है खैसी बात कर रहे हैं माजी? सारी बात करके ही तो पापा ने शादी की थी अब जब छोटी की सरकारी नौकरी लग गई है तो आप लोग ऐसे बात कर रहे हैं एए ज्यादा बाकबात मत करियो हम लोगों को पता होता कि तेरी छोटी बेहन की सरकारी नौकरी लगने वाली है तो तुछ सदो कभी शादी ना करवाते अपने होनहार बेटे की हरे तुम मुझ में क्या कमी है वैसे भी आप लोगों ने तो उस वक्त कहा था कि आप लोगों को घरेलू लड़की चाहिए तभी पती महेश आ जाता है राधा पती की बात सुनकर हैरान रह जाती है दिमाग है भी क्या आप लोगों के पास क्या बोले जा रहे हैं साली को घर पर रखेंगे अरे महलाज समाज क्या कहेगा और माना पिताजी को उसके पैसों की जरुवत नहीं है लेकिन वो अपनी कमाई आप लोगों को क्यों देगी आरा क्योंकि हम लोगों के उपर करजे हैं समझी या तो तो दू कमा कर ला या अपनी बहन को बोल कि अपनी बहन का घर बचाना चाती है तो यहां आ कर रहे सब ही मिलकर राधा को घर से निकाल देते हैं राधा भी कहां जाती? माज़ के जाकर रोने लगती है छोटी बेहन मीना कहती है आरे क्या होग्या दीदी? कितना पैसा मांग रहें? अरे अभी देतेते हैं ना, रो मत अब तो मेरी भी नौकरी है लेकिन राधा तो रोए ही जा रही थी नहीं नहीं इस बार लगता है उन लालची लोगों ने कुछ और ही डिमांड रखी है वरना राधा इतना ना रोती क्यों बेटी क्या हुआ है माँ पिता जी इस बार जो उन लोगों ने मांगा है न वो सुनकर तो आप लोगों के पैरों के नीची से समिन खिसक जाएगी ऐसा क्या मांगा है दीदी? तुझे, तुझे मांगा है वाट? वाट नॉंसेस दीदी क्या बोल रही हो? समझ रही हो? मेरी सास ये बोल कर भेजी है कि या तो मीना अपनी सारी कमाई उन लोगों को तब तक दे जब तक उन लोगों के घर से खातम नहीं हो जाते या फिर मैं माईगे में जा कर रहूं क्या हम मजाख बना रखता है ऐसा होता है क्या कहीं? अरे शादी की है कोई आलू टमाटर थोड़ी है क्या अदला बदली कर लो? छोटी बहन शान्त होती है माँ पिता बड़ी को समझा रही होते हैं और वो रोय ही जा रही थी तब ही छोटी बोलती है पापा मैं दीदी के साथ जाओंगी क्या? पागल है क्या? अरे दुनिया क्या बोलेगी? माँ वो लोग सिर्फ मेरे पैसे चाते हैं न? अरे वो तो वो लोग यहां से भी ले सकते थे छोटी फिर वहाँ क्यों बुला रहा है तुझे? माँ वो कह रहे थे कि हमें पता होता कि छोटी की सरकारी नौकरी लग जाएगी तो उसी से करवा देते उनके होना और बेटे के शादे हाँ और मैं जैसे उस लपडगंजू से शादी कर ले थी लपडगंजू? अगर वो लपडगंजू है तो मेरी शादी क्यों करवा थी? मैं नहीं जाने वाले वापस अरे क्योंकि तो बेवकूफ है तुझे जवाब देना नहीं आता चल मेरे साथ उन लोगों को लगता है न साली पूरी घर वाली तो अब देखे साली का जलवा और शादी शुदा बेटी को पिता भे कितना घर बिठाते? उसके सिसुराल जाते हैं दोनों बेटियों के साथ आयाये! ले आये अपने कमाओ बेटी! यह अच्छा किया! समझदार आदमी की पहचान यही तो होती है! मुझसे बात करिये ना? मैं रहने आ रही हो इस गर में तो मेरी कुछ शर्ते रहेंगी अरे वहाजीवा! बहन के सिसुराल में भी शर्ते! आरे? और क्या? आप लोगों को मेरे पैसे चाहिए दीदी घर का काम करेगी इतना सब मिल रहा है! बैसे आप तो जानती है बाजार में बिना शर्तों के तो एक पालिस भी नहीं मिलती है! बाज तो ये सही बोल रही है सरकारी नौकरी वाली लड़कियां ऐसा नहीं मिलती हाँ हाँ ठीक है अच्छा बोलो छोटी बहू क्या शर्ते है तुम्हारी मैं कोई काम नहीं करूँगी कैसी बात कर रही हो छोटी बहू तुम नौकरी करोगी अरे लाखों काम आओगी की घर का काम करोगी घर के कामों के लिए है ना ये बड़ी दूसरी शर्ट मुझ से कोई बत्तमीजी से या उची आवाज बे बात नहीं करेगा अरे कैसी बात कर रही हो तुम? तुम तो खौबों की रानी हो शट अप जीजा जी अरे ना बीटा मैं हूँ ना बात करती हूँ ना रो मत बच्चा रो मत खैब पिता दोनों बेटियों को छोड़ कर चले जाते हैं अगली सबाँ अरे सरला जल्दी से मेरा और तुम्हारी बेन का खाना पाक कर दो हम लोग आफिस के लिए निकल रहे हैं लेकिन सरला तो सोफे पर बैट कर टीवी देख रही होती है देखो जी मेरी बेहन पैसे कमा रही है तो मैं क्यों काम करूँ याद है ना मम्मी जी क्या बोलती थी कि मेरा बीटा पैसा कमा रहा है तब सारा कम मैं करती थी अब मेरी बेहन कमा रही है तो मैं भी काम नहीं करूँगी, हाँ अरे साली साहिबा, चलिए न, मैं आपको दफ्तर चोड़ देता हूँ या, राप्पेटेशन बनेगी हमारी हाँ हाँ, जीजा जी चलिए आज आपकी ये इच्छा भी पूरी कर देते हैं छोटी के आफिस में अरे ये कौन है, तेरे जीजा जी है न, ये कैसे तुझी छोड़ने आ गए अरे, वो अपना मेरे पास ही राती है सभी एक दुसरे की तरफ देखने लग जाते हैं हाँ, वो क्या है न, दीदी तो पता है, घरे लुमहिला है जीजा जी के कर्जे ज्यादा है और पढ़े लिखे इतने है नहीं कि कुछ अच्छी कमाई कर पाएं तो मेरी कमाई रखते हैं बस, जैसे ही इन लोगों का कर्जा खतम हो जाएगा मैं अपने घर चली जाऊंगी पास खड़े जीजा जी का मुह बन जाता है घर आकर छोटी तुम ये क्या बखवास कर रही थी ये सब को बताने की क्या जरूरत थी हारे जीजा जी आप खुले आम सब को ये कहे कि साली आजकल मेरे साथ रहती है तो लोग क्या सोचेंगे आप जानते हैं ना आरा उससे कुछ माद बोलना बेटा चल मेरे साथ जिना बसार का डोसा खिलाती हूँ चल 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 हाँ दीदी तैयार हो जाओ डोसा खिला रही है आंटी जी तीनो जारी होती है कि पास महले की कुछ औरते वहाँ पर जमा रहती है और अला जो बहन बहु के बहन यहीं रह रही है क्या हाँ इसे भी रख लिया है अब आप तो जानती ही है कि हम लोगों का दिल कितना बड़ा है जी इन लोगों का दिल उतना ही बड़ा है जितना इन लोगों का कर्जा अब बेचारी बुढ़िया का बेटा लायक तो है नहीं और बहु की बहन की सरकारी नौकरी सब के सामने सास की भी बेईज़ती हो जाती है घर आकर सास और बेटा दोनों छोटी पर बरस परते हैं बस मैंने कहा था मुझे पर कोई नहीं चिलाएगा मैं जा रही हूँ अब आरा लेकिन अरे जाने देना मा मुझे एक बात समझ में आ गई है अगर हमें खुद पर विश्वास हो तो अपनी समस्याओं को हम खुद सुल जा सकते हैं फिर हमें किसी के जरुवत नहीं है